Hello, this is Gopal sir and welcome to Edu Boosters. आज हम लोग डिस्कस करेंगे damage prevention and control of mosquito के बारे में। इसके पहले का वीडियो आपको आई बटन पे क्लिक करेंगे, सब कुछ मिल जाएगा और प्लेलिस्ट में जाके आप पूरा क्लास देख सकते हैं। सो, अगर आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, लाइक जरूर दबाइएगा अगर आपको अच्छा लगे तो, और सारे क्लास देखिए, नोट्स बनाइए। चलते हैं डैमेज की तरफ। उसके पहले एक बात बता दे बच्चा, हैप्पी दिवाली आप सभी लोगों को, क्योंकि इधर हम बहुत बीमार रहते थे, विश भी नहीं कर पाए। जो बच्चे टेलीग्राम पे हैं उनको तो ज़रूर विश किए हैं, और आप सबको हमारी तरफ से बहुत सारी चिल्ड्रेंस डे की भी बधाई और हैप्पी दिवाली। बीत गया एक दिन, लेकिन फिर भी चलते हैं आगे। डैमेज में जो फीमेल होती है ऑलरेडी क्या करती है, कोई ना कोई इफेक्ट पहुंचाती है ह्यूमन बीइंग को या फिर किसी भी एनिमल को। बात यहाँ फीमेल में की जाती है anaphiles और culex और जो aede है, इन तीनों के फीमेल्स क्या होते हैं, एक ट्रांसमिशन एजेंट कहे जाते हैं, सेकेंडरी होस्ट कहे जाते हैं, या फिर वेक्टर होते हैं। जैसे क्या होता है कि फंगल, बैक्टीरियल और बहुत सारे वायरल डिजीज़ को क्या करते हैं, ये कैरी करते हैं। कैरी करके एक पर्सन से दूसरे पर्सन पे या यहाँ वहाँ पहुँचाते हैं। थोड़ा इसी के बारे में हम लोगों को देखना है। जैसे डैमेज है, डैमेज हमारे हमारे कपड़े का डैमेज नहीं कर रहे हैं, सामान का डैमेज नहीं कर रहे हैं, ये पर्सनली हमारे बॉडी को डैमेज करते हैं मच्छर। भाई हमको काट के खा नहीं जाएंगे, काट के मतलब ब्लड को सक करेंगे, उसी दौरान क्या होता है, इनके अंदर जो भी एजेंट है वो हमारे अंदर चला आएगा। मतलब कि इनके अंदर कोई बैक्टीरिया है, वायरस है, फंगस है, जो डिजीज को कैरी करता है वो हमारे अंदर आ गया तो वहाँ हम लोगों के अंदर कोई भी बीमारी उत्पन्न हो सकती है। उसी को ये कैरी करने वाले होते हैं या ट्रांसमिट करने वाले होते हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान पहुंचाने वाले होते हैं। और इसके बाद प्रिवेंशन है और कंट्रोल है, ये भी जरा हम देखेंगे। तो आते हैं अपने पॉइंट पे, द फीमेल anaphiles एंड, यहाँ पे ध्यान देना हमने एक साथ लिख दिया है, sorry, the female anaphiles and culex are very harmful for human, यानी ये बहुत नुकसानदायक होते हैं ह्यूमन बीइंग के लिए। And other vertebrate which act as vector, और जितने भी वर्टिब्रेट्स हैं, I mean जितने भी एनिमल हैं, सिंपली ये कह सकते हो कि टेट्रापोड को ये ज़्यादातर काटते पीटते दिखते हैं, या फिर आप कह दो सभी एनिमल के लिए हार्मफुल ही है। क्या करते हैं ये, उनको काटेंगे और उनके ऊपर कोई भी वायरल बैक्टीरियल डिजीज को ले जाके रख देंगे। कैरियर होते हैं ये वेक्टर और secondary host and transfer the disease, और बीमारी को ट्रांसफर करते हैं from one organism to other, एक ऑर्गेनिज्म से दूसरे पे ये ट्रांसफर करते हैं। Therefore it is called transmission agent, इसी वजह से इनको कहा जाता है ट्रांसमिशन एजेंट।
Disease from one organism to other, therefore it is called transmission agent. यानी ये डिजीज को एक ऑर्गेनिज्म से दूसरे ऑर्गेनिज्म में भेजते हैं, इस वजह से इनको ट्रांसमिशन एजेंट भी बोला जाता है, यानी फैलाने वाले कारक। जैसे आप फीमेल anaphiles, फीमेल culex और फीमेल एडीज, जो बहुत सारे बच्चे कमेंट बॉक्स में बहुत सारे इनके डिजीज के बारे में भी बताए हैं, और जो नहीं बताए हैं कमेंट बॉक्स में जाके बता दें कि कौन से मच्छर से कौन सी बीमारी होती है, जरूर वहां पे जाके बताएं। हमने यहाँ पे दे दिया है, जैसे plasmodium vivax जो है ये क्या malaria को फैलाता है, वोचेरिया है, वोचेरिया बैंक्राफ्टी जो क्या करता है Elephantiasis, yellow fever, chikungunya, dengue Aedes से होता है। I mean culex हो गया। और ये सब की बात ध्यान देना बेटा, फीमेल की ही बात हो रही है। एक बच्ची ने कमेंट करके पूछा था सर फीमेल ही क्यों ऐसा करता है, मेल क्यों नहीं? तो हमने पहले भी बोला था बेटा कि मेल अंडे नहीं देते, फीमेल अंडे देती है। और इसको क्या होता है इंक्यूबेशन के लिए और अपने गर्भ में एग के जो डेवलपमेंट है उसके लिए इनको सफिशिएंट न्यूट्रिएंट मटेरियल चाहिए होता है, तो वो लेने के लिए वो करते हैं। प्लस क्या होता है कि इनकी जो प्रोबोसिस का शेप होता है ये मॉडिफाइड टाइप का होता है, सकिंग टाइप का होता है, जबकि मेल में ऐसा नहीं होता, इस वजह से ये सक करते हैं। और कुछ बच्चे केमिकल फार्मूला का ये फुल फॉर्म पूछते हैं, जैसे डीडीटी का, बीएससी का, तो हम पिछले वीडियो में कई वीडियो में बताएं, उसको भी आप लोग देख लिया करिए एक बार, हम वैसे भी बता देते हैं जहां रहता है। चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, prevention and control. There there are following method that's use control the mosquito, यानी बहुत सारे ऐसे मेथड है जिसका यूज करके हम क्या कर सकते हैं, mosquito को कंट्रोल कर सकते हैं। पहला है एलिमिनेशन ऑफ ब्रीडिंग प्लेस। भाई किसी को हटाना है तो उसके जो बच्चे हैं, अंडे हैं, उन्हीं को मार डालो, तो वो जनरेशन एक बार कहीं ना कहीं नष्ट होने की चांस बन जाती है। तो भाई आप भी वही करो कि जहां पे ये अंडे दे रहे हैं वो स्थान ही हटा दो, वो साफ सुथरा रखो, जिससे इनके अंडे का फॉर्मेशन ही ना हो पाए और सीधे सीधे बचाव हो जाए मच्छरों से आप लोगों का। It is better to eliminate the mosquito, यानी ये क्या होता है, बहुत अच्छा होता है, mosquito को हटाने का एक अच्छा उपाय है, because mosquito are grown. क्यों? क्योंकि mosquito grown in stagnant water, यानी ठहरे हुए जल में या स्थिर जल में जहां पे पानी रुकी हुई होती है। हमने पहले भी क्लास में दे दिया है कि ऐसा आप नहीं कह सकते कि एक गंगा जी का या नदी का पानी या मशीन का कोई पानी कंटिन्यू बहे जा रहा है बहे जा रहा है तो उसमें भी मच्छर आ जाएंगे, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है कि वहां पे अंडे रुक भी पाए। तो रुक नहीं सकते तो अंडे पनपेंगे कहाँ से, लार्वा प्यूपा बनेगा कहाँ से? जहाँ पे स्टेगनेंट होगा, स्थिर होगा, स्टैंडिंग वाटर होगा, वहीं पे इनके एक लार्वा प्यूपा का फॉर्मेशन अच्छे से होता है, वहीं पे ये अंडे भी देते हैं, तो क्यों ना ऐसा किया जाए कि जो नाना पाटेकर की एडवर्टाइज आ रही थी कि कचड़े हटा दो, प्लास्टिक के बर्तन हटा दो, जहाँ पे खराब बर्तन पड़े हुए हैं उनको हटा दो, जिससे पानी स्थिर ना होने पाए और मच्छर अंडे ना देने पाए। तो एडवर्टाइज में भी आपने देखा होगा कि ऐसी चीज़ों को दिया जा रहा था कि अगर आपके घरों के आसपास कहीं ऐसे पार्ट्स पाए जा रहे हैं जिसमें पानी, बरसात का पानी या कोई भी पानी एकत्रित हो सकता है, स्थिर हो सकता है, तो उसको आप प्लीज हटा के रखें, साफ सुथरा रखें, जिससे मच्छर वहां पनपने ना पाए। पनपने का मतलब ये हुआ कि वो वहां पे अंडे देंगे तब तो उनकी जन्मजात बढ़ जाएगी, तो उसको ही रोक दिया जाए। सबसे बेटर उपाय यही होता है कि साफ सुथरा प्लेस खुद बना के रखो, मच्छर हट जाएंगे। Water and lay egg, lay sorry यहां पे ले एग्स आल्सो, ये है बेटा lay eggs also. Therefore remove the stagnant water and dirty place from surrounding, यानी अपने आसपास चारों तरफ से जो भी गंदगी है, खरपतवार है, पानी स्थिर होने वाली कोई सामग्री है या प्लेस है, तो उस सब चीजों को हटा दो। ऐसा नहीं गंगा प-, मतलब पोखरा और बड़ा सा वो है पो-, पोखर टैंक टाइप का, उसको मत उठा के ले जाओ फेंक दो, उसको नहीं कर सकते। जितना हो सकता है उतना आप जरूर कोशिश करो कि आसपास के एरिया में आप सफाई रखो। तो चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, destroy the larva and pupa. दूसरा क्या है कि लार्वा और प्यूपा को भाई अंडे दे ही दिए हैं तो अब क्या करोगे, तो अब इनको मार के हटाओ। इनको कैसे मार सकते हो भाई, स्प्रेइंग द केरोसिन। हर चीज का उपाय, जैसे क्या होता है कि ये हर चीज के बीमारी में दवा यूज किए जाने वाला है, दवा नहीं है बेटा, लेकिन जहां भी मच्छर लग रहे हैं या कोई कीड़ा दिख रहा है तो हमको लग रहा है केरोसिन आपके यूज में एकदम बेटर आ गया है। तो आप लोग ये तो याद रख लो कि केरोसिन ऑयल इतना सस्ता था, इसी वजह से लग रहा है इसका दाम भी बढ़ गया और नहीं मिल रहा है अब, क्योंकि हर जगह यूज होने लगा। Spraying the kerosene oil, petroleum, paraffin oil and crude oil, यानी जलन वाली तेल, जितने भी जलनशील तेल हैं उनका कहीं ना कहीं छिड़काव कर दो। आई मीन वाटर के, वाटर के पास जहां स्टेगनेंट वाटर है वहां छिड़काव कर दो, तो क्या होगा बेटा, सॉरी, वो सरफेस पे एक फिल्म का फॉर्मेशन कर लेंगे, वाटर सरफेस पे एक फिल्म लेयर बना लेंगे, जिससे क्या होगा, इनको सफोकेशन होगा, श्वसन लेने में प्रॉब्लम होगी और खुद ब खुद mosquito के लार्वल पीपल डेड कर जाएंगे। तो स्टेगनेंट वाटर में इनको डालो, छिड़काव करो, so larvae die due to suffocation, यानी घुटन से खुद ये मर जाएंगे। प्लस क्या है, कुछ लार्विसाइड्स है, डस्ट एज ऑयल इमल्सन, यानी इसमें घोल बना के आप छिड़काव करो। ऑन डीडीटी है, बीएससी है, डीडीटी डाई बताए हैं, पूछे भी हैं। बी एच सी इसी का कोई बच्ची पूछी थी। अरे भाई मानते हैं इसका थोड़ा सा टफ हो जाता है बच्चों के लिए, लेकिन इसका तो आसान है। अभी कमेंट बॉक्स में सभी लोग आंसर दें, दोनों का आंसर दें फुल फॉर्म का। और जो बच्ची आपने पूछा था प्लीज एक बार वहां पे जाके देख लेना, कमेंट बॉक्स में देखो। डाइक्लोरो डाई डाई क्या एथिल या मेथिल, अब आप बताओगे dichloro dimethyl tri ethanol. Then है बीएससी बेंजीन हेक्सा क्लोराइड। ठीक है बेटा, तो इस चीज को आप लोग ध्यान दो, कमेंट बॉक्स में अब मत जाओ, हमने एक क्वेश्चन पूछा वहां आप देख सकते हो। आर यूज्ड, यानी ये यूज किए जाते हैं किसके लिए, मच्छरों को मारने के लिए। छिड़काव कर दो आसपास, मच्छर खुद ब खुद मर जाते हैं या हट जाते हैं, भाग जाते हैं। सम प्रीडेटर्स लाइक कुछ ऐसे शिकारी होते हैं जो ऑलरेडी इसको खाते हैं, मच्छरों को बहुत तेजी से इनके अंडा लार्वा प्यूपा को भी खा जाते हैं। कहीं टैंक वैंक है या ऐसी प्लेस है तो वहाँ गैम्बूसिया को छोड़ा जाता है, एक मछली है जो क्या करती है, इनके लार्वा को बड़ी तेजी से वो खाती है। फिर है ड्रैगन फ्लाई। ड्रैगन फ्लाई तो आप जानते ही हो, ये भी एक नेचुरल एनिमी है। अपने आसपास से ड्रैगन फ्लाई को मत जाने दो, क्योंकि ये बहुत अच्छा नेचुरल एनिमी है मच्छरों का, जो नष्ट कर देता है। तो ड्रैगन फ्लाई को आप रहने दो, जिसे वो पतला सा रॉकेट की तरह होता है ना, ऐसे फ्लाइट करता है। देन क्या है नेक्स्ट पॉइंट है बच्चा, डिस्ट्रॉय द एडल्ट mosquito. यानी अब सबसे हार गए तो अब क्या करो कि बड़े बड़े मच्छर हैं ऐसे ऐसे घूम घूम मारो, ऐसा नहीं है बेटा, ऐसे मत मारना। Destroy the adult mosquito, adult mosquito are killed by the fumigation. धुआं, भाई पुराने जमाने में या फिर गांव में क्या होता था, जबरदस्ती लोग तंग करते थे कि अरे धुआं कर दो मच्छर चला जाएगा, धुआं कर दो, मतलब मिला जुला के यह है कि धुआं करने से सफोकेशन इनको होता है और ये भाग से जाते हैं। फिर क्या है बच्चा, पहला पॉइंट आपने क्या यूज किया, adult mosquito are killed by the fumigation, sulphur and electronic devices are used. भाई सल्फर का छिड़काव करो, धुआं दो, धुआं किसी भी चीज का देते रहो उनको। और इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस आर यूज्ड, बहुत सारे ऐसे इलेक्ट्रॉनिकल डिवाइसेस हैं जिसको यूज करके मच्छर को भगाया जाता है। जैसे आजकल तो एक बैडमिंटन टाइप का है, ऐसे ऐसे लगाओ, पिट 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 पिट, ऑटोमेटिक खेलते रह जाओगे, प्लेयर आप भी बन जाओगे। फिर है, और इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस में एक और आ जाएगा आपका गुड नाइट जो यूज करते हैं ना, वो गुड नाइट जो लिक्विड आता है वो यूज किया जाता है, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस ही वो भी आ जाएगा। देन है डिफेंस अगेंस्ट mosquito बाइट। भाई अब मच्छर के काटने से भी कैसे बचाव किया जा सकता है, तो houses should be mosquito proof.
अब देखो अभी तक घर ये प्रूफ वो प्रूफ बनवा रहे थे, अब mosquito प्रूफ घर बनवाओ, ऐसा होना चाहिए। और बॉयज है तो भैया बता दें कि हमारे उम्मीद से हमारे क्लास के बाद लड़कियां शादी करने के लिए पूछेंगी कि क्या आपका घर mosquito प्रूफ है, अगर है तभी हम चलेंगे, नहीं तो नहीं आएंगे। चलो तो भैया mosquito प्रूफ अपना घर बनवा देना आप लोग। कमेंट बॉक्स में पूछने मत लगना सर mosquito प्रूफ कैसा बनेगा, हम जवाब नहीं देंगे, बता रहे हैं बेटा। ऐसा है कि जितने भी आसपास के एरियाज हैं जहां पे ओपनिंग टाइप का है वहां नेट यूज किया जाता है जिससे mosquito अंदर नहीं आ पाते। तो इस प्रकार से, और कुछ, अ, ऐसा अट्रैक्टिव कलर होता है जिससे वो अट्रैक्ट ना हो, हट जाए, वो भी कुछ यूज किया जाता है। लेकिन ये कलर के बारे में उतना क्लियर नहीं है। लेकिन ये जो है दीवार के ऊपर क्या किया जाए, जो दीवार नहीं, जहाँ जहाँ ओपनिंग है, घर में हवा आते हैं, वहाँ पे नेट यूज किया जाता है जिससे मच्छर अंदर नहीं आ सकते, तो उसको आप mosquito प्रूफ कर सकते हो। देन है mosquito नेट। भाई सोते समय म-, मच्छरदानी का यूज करो, mosquito नेट का। Should be used at least during sleeping, यानी कम से कम सोने के समय तो यूज कर लो, चाहे जब मत करे मत करो। अब ऐसा नहीं कि आप मार्केट जा रहे हो तो पता लगे मच्छरदानी लाओ, पूरा मच्छरदानी लगा लो तब मार्केट ऐसे जाओ, ऐसा मत करना। आप सोने के समय बस यूज करो, at least during sleeping time इसने कहा है, तो हम ये कह रहे हैं भैया बस सोने के समय यूज करना, ऐसा मत करना कि आप, अ, कहीं क्रिकेट खेलने या कहीं घूमने भी जा रहे हो तो mosquito नेट पूरा लगा के आ, मच्छर नहीं काटने वाला है, ऐसा कुछ नहीं। देन क्या है, the exposed part of body should be covered, should be covered, यानी क्या किया जाए, जितने भी हमारे ये शरीर के खुले भाग हैं उनको भाई ग्लव्स आता है या बूट है नीचे, तो उन सब चीज़ों से ढक के रखो, मतलब एवरी टाइम मत ढको, इतना भी मत तंगी ला दो अपने अंदर, लेकिन इधर उधर जाने के समय क्या है थोड़ा कवर करके ऑलरेडी रहना चाहिए जिससे मच्छर ना काटे, नहीं तो बहुत सारी बीमारी हो सकती है। तो इस वजह से आपको ये कवर करके रखना होगा बहुत से बॉडी पार्ट को। नहीं कवर कर रहे हो कोई नहीं, बहुत सारे लोशन आते हैं जैसे ओडोमास है और एक आता है रोलान, सबसे घटिया सा होता है रोलान, हमने यूज किया, हम इधर इधर चार बिंदी लगाने को बोला था, हम पूरे कपड़े में लगा डाले, लेकिन एक मच्छर नहीं भागा। ऊपर से हमको लग रहा था सारे मच्छर पीछा करते हुए आ रहे थे हमारे, तो हम उसके बारे में तो भाई बहुत वो नहीं कर सकते, लेकिन हमको घटिया सा लगा रोलान, हम यूज किए, एक मच्छर भी नहीं गया। हाँ, ये जो है ओडोमास आप यूज कर सकते हो, लेकिन आपकी बॉडी सेंसिटिव नहीं होनी चाहिए, नहीं तो स्किन प्रॉब्लम भी होता है बेटा। आयल है, कुछ आयल ऐसे होते हैं जिसको आप यूज करो तो मच्छर नहीं लगते, या फिर काटते हैं तो दूर हो जाते हैं, आपको खुजली उजली का अच्छे से नहीं हो, हो पाएगा। देन क्या है, क्वायल, घरों में क्वायल यूज करो जिससे ऑलरेडी मच्छर दूर रहेंगे। और आपके पास बहुत सारे वो दादी जी के घरेलू नुस्खे होंगे ना, वो यूज करो और मच्छर को भगाओ।
दो चार केमिकल आप भी बनाओ, मच्छर भगाओ, लेकिन अपने यूज के लिए मत ज़्यादा करने लगना। सो प्लीज़ मच्छरों से बचे रहो, आप लोग खुद सेफ रहो और बीमारी से बहुत ज़्यादा दूर रहोगे। और ये कोई एडवर्टाइज हम नहीं कर रहे हैं बेटा, क्लास था mosquito का, सॉरी। जितने लोग नए हैं सब्सक्राइब जरूर कर दें और क्लास अच्छा लगा हो तो लाइक का बटन दबा दें, थोड़ा शेयर करना तो जरूर बनता है, शेयर सबको करें। Thank you for watching my video.